कैसे qualify करें UP TET primary levels and किस तरह से अध्यापक भर्ती परीक्षा में नौकरी पाएँ। ठीक है तो ये काफ़ी बड़ा सवाल है कि काफ़ी जैसे कंपटीशन इस बार नज़र आ रहा है, उस कंपटीशन को देखते हुए कि पहले तो टेट qualify करना है। जो लोग टेट qualify हैं ऑलरेडी, जैसे कि कुछ बीटीसी वाले हैं, पहले जो अध्यापक भर्ती परीक्षा qualify नहीं कर पाए एंड शिक्षा मित्र हैं, ठीक है, तो वो तो लगातार अपनी अध्यापक भर्ती परीक्षा की तैयारी में लगे होंगे, ठीक है, उनको तो केवल अध्यापक भर्ती परीक्षा जो छः जनवरी को होने वाली है उसकी तैयारी करनी है। परंतु जो भाई टेट नहीं है, जैसे बीएड वाले मेनली <clears throat> या नए बीटीसी वाले हैं जिन्होंने अभी अभी बीटीसी पास किया है या टेट qualify नहीं कर पाए थे पहले टाइम में, तो वो लोग यानी कि टेट qualify करनी है, पहले तो टेट क्वालिफाइंग करना है। बात आती है कि टेट क्वालिफाइंग फॉर जनरल के लिए डेढ़ सौ में से नब्बे यानी साठ परसेंट पे क्वालिफाइंग होता है, नब्बे मार्क पे क्वालिफाइंग होता है, ठीक है। एंड अदर कैटेगरीज के लिए थोड़ा कम पे है, ठीक है। <clears throat> तो जनरल एंड ओबीसी नाइन्टी पे ही होता है, बाकी पे आ, अदर पे थोड़ा सा कम पे, ठीक है। आ, अब बात आती है कि यहाँ पे जो है क्या बात, किस तरह से इसको पॉसिबिलिटीज़ बनाएं, देखिएगा। ये चार मैंने पॉइंट लिखे हैं। चार में क्या हो सकता है कि एक बंदा मैथ वाला है, ठीक है, तो मैथ को अपना टारगेट बनाए, तीस में से भाई उसके ज़्यादा नहीं गिरने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत ज़्यादा कम हो गए तो अट्ठाईस, ठीक है। एक उसके साथ अगर मैथ अच्छा है तो कोई एक सब्जेक्ट और बेटर होना चाहिए, ठीक है, जैसे कि मैथ के साथ हिंदी बेटर हो, अगर हिंदी अच्छी है तो हिंदी में पच्चीस तक आसानी से ले जाएगा, ठीक है, तीस में से है पच्चीस तक आसानी तक ले जाएगा। और दूसरा है टीचिंग वाला, टीचिंग में बहुत कम नहीं होना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा कम नहीं, तो इसमें हम मान के चल रहे हैं बीस बीस नंबर मनोविज्ञान में और टीचिंग में, ठीक है ना। जो टीचिंग टीचिंग मनोविज्ञान वाला है, बाल विकास मनोविज्ञान वाला, ये टीचिंग से ही रिलेटेड है, ठीक है। तो इसमें बीस है एंड पर्यावरण वाले में भी उसमें जीके काफ़ी रहेगा, तो कम से कम उसमें बीस बीस का टारगेट फिक्स कर लीजिएगा। एक होगा यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट, किसी का हिंदी, किसी का इंग्लिश होगा, किसी का संस्कृत होगा, ठीक है। तो संस्कृत संस्कृत जिसका है एंड संस्कृत है या इंग्लिश है, तो मैथ वाला है तो भाई दोनों ही चीज़ कमज़ोर हो सकती हैं। तो कुल मिला के नॉर्मली अगर यहाँ पे मान लिया अट्ठाईस हैं और यहाँ पे भी मान लिया बीस बीस है, ठीक है, तो दो दो सब्जेक्ट तो ऐसे बना लीजिएगा अपने, दो सब्जेक्ट इस तरह से बना लीजिएगा कि कम से कम दो में हम पच्चीस पच्चीस पा ले जाएं, ठीक है। मान लिया अट्ठाईस भी नहीं पाते तो मिनिमम पच्चीस पच्चीस है तीस में से, और बाकी तीन ऐसे हैं जहाँ पे बीस बीस ले जाएं, या एक में बीस से अगर कम भी हो जाते हैं तो भी बात बन जाएगी। पच्चीस पच्चीस हो गया पचास, हमको कितने लाने हैं, नब्बे लाने हैं, ठीक है। पच्चीस पच्चीस पचास, इधर हमारे साठ और बन रहे हैं तो एक सौ दस बन रहा है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा कम भी होता है, किसी में ऊंच नीच हो जाती है, मान लिया पंद्रह हो जाए एक में, हो जाता है ऐसा, टीचिंग वाले में पंद्रह हो जाए, पर्यावरण में कम हो जाए, तो बात बनी रहेगी, यानी कि आप 90 के टारगेट में रहेंगे, ठीक है। तो 20 नंबर एक्स्ट्रा मिनिमम, ये तो था हमारा कम से कम 20, इतने हमारे करेक्ट होने चाहिए, इतने हमको डेढ़ सौ में से आने चाहिए। ये नहीं कि गोले नहीं बनाएंगे, निगेटिव चार्जिंग नहीं है, डेढ़ सौ के डेढ़ सौ पे गोले बनाने हैं। गोले कितने पे बनाने हैं? डेढ़ सौ पे बनाने हैं, निगेटिव चार्जिंग नहीं है भाई। ये तो हमें कन्फर्म, इतने हम कंफर्म करके चल रहे हैं, कंफर्म हम अगर लेके चल रहे हैं तो 100 से अबव हम कंफर्म लेके चल रहे हैं। जब हम 110 के बाद 40 पे गोला बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा किस्मत ख़राब हुई तो चार तो ज़रूर सही होंगे भाई। अच्छी किस्मत हुई तो 10 सही हो सकते हैं, 20 सही हो सकते हैं, 25 भी सही हो सकते हैं। मान लीजिए कभी कभी होता है फिफ्टी, सेवेंटी या सेवेंटी फाइव परसेंट तक भी सही हो जाता है, जिनकी बहुत अच्छी लक होता है, बहुत अच्छा लक काम कर रहा होता है, ठीक है, है ना। तो इस तरह की बातें भी उसमें आया करती हैं। तो यहाँ पे मतलब अपनी जो क्वालिटी है, नब्बे पे पास होना है तो नब्बे से ज़्यादा बना के चलें, क्योंकि मेरा मानना ये है कि अगर <laughs> यहाँ पे जब अच्छी तैयारी करेंगे, ज़्यादा अच्छे से तैयारी करेंगे, तो ये फ़ायदा वहाँ भी करने वाला है, क्योंकि इसका जो आधा कोर्सेज मतलब अस्सी से पचासी परसेंट कोर्स अध्यापक भर्ती परीक्षा में है, वो उसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं है, एक तो डेढ़ महीना और रहेगा। और उस तैयारी को लगातार बनाए रखें, तोड़ेंगे बिल्कुल नहीं, ठीक है, लगातार बनती रहेगी, वही तैयारी है, जैसे हिंदी वही है, मैथमेटिक्स वही है, पर्यावरण वही है, ठीक है, थोड़ा सा करंट अफेयर वगैरह है वो उसमें बढ़ाना है, ठीक है, ज़्यादा कुछ उसमें चेंजिंग नहीं है, बाकी सब वही है, कंप्यूटिंग वम्प्यूटिंग कुछ कोर्सेज हैं, कुछ थोड़ा बहुत है टेक्निकल पार्ट है हल्का फुल्का, वो इसमें से और थोड़ा सा करके चलना है। तो उसके लिए पहले टेट का एग्ज़ाम हो जाए, उसके बाद में उसकी तैयारी पे लग जाइएगा, ठीक है, जो कुछ बचा है बीस परसेंट लगभग। तो मान लीजिएगा यहाँ पे हम एक सौ, वहाँ पे, वहाँ पे बात आती है B Ed and B T C and शिक्षा मित्रों के लिए। देखिएगा बी एड, बी एड अपने आप को एक सौ बीस पे कम से कम श्योर मानिएगा, उससे कम पे श्योर ना मानिएगा, क्योंकि उनके जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं या एजुकेशन क्वालिफाइंग मार्क है, मान लीजिए पचास पचास का हो सकता है, पचास हो साठ हो, इस तरह से क्लासेज, ये हाई स्कूल या इंटर, ये ग्रेजुएशन और ये बीएड, तो बहुत ज़्यादा उसमें परसेंटेज नहीं रही होंगी, हो सकता है यहाँ पे साठ साठ हो जाए। तो इस तरह से इनके पाँच हम्म, तो मान लीजिएगा किसी की हो भी सकती हैं, मतलब रहती हैं, साठ भी हैं, सत्तर भी हैं, वहाँ पे साठ परसेंट काफ़ी अच्छा माना जाता था। पचास पचास हैं तो गुणांक के अकॉर्डिंग टेन टेन परसेंट लेना है तो बीस नंबर मिल रहे हैं, बीस मार्क। अगर साठ साठ हैं तो चौबीस मिल रहे हैं, है ना, छः चौक चौबीस, ठीक है।
और सत्तर सत्तर तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि पुराने टाइम के रहे होंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं रही। मान लिया सत्तर सत्तर हैं तो सात चौक अट्ठाईस मार्क मिल रहे हैं। तो मेरा मानना है कि कॉमन सा यहाँ पे है, यानी कि चौबीस पच्चीस से बीस मार्क से लेकर अट्ठाईस तीस तक मैक्सिमम हो सकते हैं। परंतु जो बीटीसी वाले हैं वो तीस से अबव ही मिलेंगे, ज़्यादातर तीस से अबव मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप मान के चलिए आप इस कैटेगरीज के बीच में आते हैं, है ना। कोई आपका हो, किसी का तेईस होगा, किसी का चौबीस होगा, किसी के कुछ पॉइंट में होगा, इस तरह से होगा। तो आपका यहाँ पे भाई अगर यहाँ आप 120 नंबर लाते हैं, यानी कि इस 120 बनेगा, 150 में से 120 अगर परसेंटेज अगर आप निकालते हैं, पाँच या पंद्रह, तीन चौक बारह, अस्सी परसेंट बनेगा और अस्सी परसेंट का इसका भी साठ परसेंट लिया जाएगा, यानी कि अड़तालीस मार्क बनेगा, ठीक है। अड़तालीस मार्क यहाँ पे बन जाएगा। अगर यहाँ पे आपके पच्चीस हैं, यहाँ पे अड़तालीस हैं, तो आप सेफ रह सकते हैं बहुत आसानी से, है ना। तिहत्तर इतने पे आप सेफ रहेंगे, कोई दिक्कत बात नहीं। सत्तर के ऊपर सेफ रहता है, अड़सठ, सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन पे सेफ रहेगा, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। ये तो थी बीएड वालों के लिए बात। आ, अगर बीटीसी की वही बात कर दें तो यहाँ पे जो है इनका क्वालिफाइंग जो है तीस, तीस से बत्तीस तैंतीस पे चल रहा है, यानी एजुकेशन क्वालिफाइंग में इनके मार्क्स ज़्यादा होते ही हैं, ठीक है। नए पढ़े हुए हैं एक तो परसेंटेज भी ज़्यादा है, किसी के तीस से अबव है, तीस से लेकर तैंतीस, बत्तीस तैंतीस तक है, पर चालीस किसी के नहीं होंगे, चालीस यानी हंड्रेड परसेंट किसी का नहीं होगा, ठीक है। बत्तीस हो सकता है, तैंतीस हो सकता है, तीस हो सकता है, अट्ठाईस उनतीस भी हो सकता है। तो इनका थोड़ा यहाँ पे जो है अध्यापक भर्ती परीक्षा में अगर नब्बे पे अगर अंदाज़ा लगाते हैं तो नब्बे पे बन रहा है साठ परसेंट, ठीक है ना। तो ये साठ परसेंट बनेगा। साठ का अगर साठ परसेंट भी लिया जाए तो छत्तीस मार्क बन रहा है, तो तैंतीस प्लस का छत्तीस यानी कि सिक्सटी नाइन अप्रोक्सीमेटली, यानी कि मेरिट में आने के चांसेस इनके यहाँ पे बन जाएंगे। सत्तर के आसपास जा रहा तो मेरिट में आने के चांसेस बनता है। तो मेरा मानना है कि जो बीटीसी वाला है वो नब्बे मार्क अध्यापक भर्ती परीक्षा में पाके चल रहा है तो वो सेफ हो सकता है, सेफ आसानी से। पर बीएड वाले मतलब 110, 115, 120 के आसपास सेफ होने, 120 पे सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे अब भी जो डिपेंड करता है, किसी के बीस ही हैं, किसी के तेईस हैं, किसी के चौबीस हैं, किसी के तीस हैं। और जिसके ज़्यादा हैं, जिसके ज़्यादा हैं भाई तो वो कम पे सेफ हो जाएगा उधर, यानी कि जिसके अट्ठाईस हैं तो वो 110 तक, सौ तक निकाल लीजिएगा, बात बन जाएगी, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड करेगा, आपके क्वालिफिकेशन में मार्क कितने चल रहे हैं, ठीक है, क्वालिफिकेशन में कितने मार्क चल रहे हैं एंड उसमें आप कितना लाना चाहते हैं। अगर बहुत कम है, अगर बीस ही है, मान लिया बीस हैं और उधर आपके अड़तालीस हैं तो सिक्सटी एट बन पाएगा, पचासी पचास हैं तो, ठीक है। तो ये आपको देखना है, आपको तय करना है कि आपके पचास पचास है तो उधर अड़तालीस बनाएंगे तो सिक्सटी एट बनेगा, तब आप मेरिट के अंदर आ सकते हैं। एक सौ बीस लाने के बाद चांसेस बन सकता है, ठीक है।
वही बात आती है कि तो बीएड वाले, बीएड वालों के लिए काफ़ी मेहनत वहाँ पे करनी पड़ेगी, जिसकी मार्किंग इधर कम है तो उधर उसको मेहनत करनी पड़ेगी तभी वो निकल पाएगा। मेरा बताने का मतलब यहाँ एक इधर भी चल रहा था, मैंने चार ऑप्शन यहाँ पे बनाए थे। एक का मैथ अच्छा नहीं है, ठीक है, मैथ में वो दस ही कर पा रहा है, तो उसकी आर्ट साइड का होगा तो उसकी हिंदी बहुत अच्छी रही होगी, तो हिंदी में वो ले जाए। संस्कृत में वो फिर से पच्चीस पच्चीस, यानी कि यहाँ पे टारगेट यहाँ पे पचास यहाँ पे ले जाए। टीचिंग एंड टीचिंग एंड पर्यावरण वाले जो पोर्शन है ये जनरल स्टडीज़ यानी कि जीके टाइप के रहेंगे, तो वहाँ पे ये बीस बीस ना ले जाके बीस बीस तो मिनिमम मान के चलिए, यहाँ इससे कम इससे नहीं गिरना है, तो चालीस नब्बे सौ आसानी से यहाँ पे ये सौ ले गया। तो जो जो आर्ट साइड कर रहा होगा, मैथ अगर वीक होगा तो टीचिंग में पर्यावरण वाले पोर्शन में यहाँ से वो बीस बीस या पच्चीस पच्चीस भी यहाँ पे निकाल सकता है, तो उसको इन वाले पोर्शन से ज़्यादा पार्ट निकालना पड़ेगा। <coughs> मैथ अगर कमज़ोर है तो बहुत लोग होते हैं कि मैथ कर ही नहीं पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं हो पा रहा, तो उस तरह की कंडीशन अगर है तो इस तरह का ऑप्शन बना सकते हैं। अगर बात आती कि नई पॉसिबिलिटी स्टेट में अगर नब्बे नंबर पास करने के लिए, भाई इसमें लगाना सभी पे, उसमें भी सभी पे लगाना, नेगेटिव चार्जिंग नहीं है, जितने जो आते हैं उतने श्योर मानिए, इतने हमको श्योरिटी है, और उसके बावजूद क्वेश्चन गोला सभी पे बना देना है, ठीक है। ये तो मैथ के वीक पॉइंट की बात थी। हो सकता है कोई इंग्लिश में वीक हो तो दूसरा सब्जेक्ट चुन सकता है, संस्कृत चुन सकता है, है ना। अगर मैथ भी अच्छा है तो अच्छा है तो पच्चीस सौ मिनिमम जाएगा। हिंदी भी अच्छी है, हो सकता है कि हिंदी भी अच्छी ना रही हो तो टीचिंग पर्यावरण वो वाला, तो एक बंदा केवल मैथ अच्छा है तो उसके लिए ज़्यादा प्रॉब्लम होती, बाकी चीज़ें अच्छी नहीं है तो उसको भैया अच्छी करनी ही पड़ेंगी, क्योंकि टीचिंग पर्यावरण यहाँ ये जो पोर्शन है सब जन जी के जैसे पोर्शन है, है ना, तो उसको पढ़ के अच्छे से अपने आप तैयार कर लीजिएगा। अच्छा है तो बहुत अच्छा है तो मान लिया तीस में तीस ले जा रहा है, तो यहाँ पे यहाँ पे अपना ज़्यादा भी नहीं तो पढ़ पढ़ के संस्कृत है या इंग्लिश है तो ज़्यादा मैथ अच्छा है तो वो इंग्लिश का ही रहा होगा या संस्कृत से नहीं ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे भैया जितने भी बन जाएँ, दस बन जाए, पंद्रह बन जाए, तो टीचिंग वाले पोर्शन को बढ़िया कर करके बीस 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 यहाँ पे कम से कम कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे स्टडी करेंगे, ज़्यादा अच्छी करेंगे तब आगे भी कम दे पाएगा। पचास चालीस नब्बे, ठीक है, नब्बे दस एक सौ पाँच इस तरह से बन सकते हैं और उसके आगे को भी बढ़ाया जा सकता है। चौथी चौथी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है कि कुछ भी अच्छा ना हो <laughs> तो भाई कुछ भी अच्छा नहीं है तो लगे रहिएगा, ठीक है। अब मैथ भी अच्छा नहीं, हिंदी भी अच्छा नहीं, ये भी अच्छा नहीं, वो भी अच्छा नहीं, तो आप सोच लीजिएगा कम से कम हमको बीस बीस पे फिक्स रहना है। पांच सब्जेक्ट हैं, पाँचों में बीस बीस लाएंगे तो सौ हो जाएंगे, बाकी तुक्केबाजी बढ़ा देंगे। तो ऐसा तो होगा नहीं कि इसका कुछ भी अच्छा ना हो, हम्म, तो कुछ ना कुछ तो अच्छा ज़रूर होता है किसी का, चाहे तो हिंदी हो, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे टीचिंग हो। तो मेरा मानने का यह है कि टेट क्वालिफाइंग करने के लिए कम से कम दो सब्जेक्ट बहुत बढ़िया कर रहे हैं, दो सब्जेक्ट की ज़रूर स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है। दो स्ट्रॉन्ग होंगे तो वहाँ से हमने दो में से दो स्ट्रॉन्ग है तो वहाँ पे पचास निकाल लें, बाकी में बीस बीस से ले आए तो आप आसानी से पास हो जाएंगे, ठीक है। ये नहीं कि एक सब्जेक्ट है उसमें आप दिमाग ज़्यादा बढ़ाए जा रहे हैं, जैसे कि व्हाट्सएप वगैरह पे और सोशल मीडिया पे चल रहा है मनोविज्ञान का, उसका खूब नोट्स वगैरह एंड पीडीएफ वगैरह खूब सेंड की जा रही है। पता लगा उसी में दिमाग बढ़ाए बैठे तो आना तो तीस ही नंबर का है, ठीक है। बाकी और सब्जेक्ट को भी तो देखें, अगर वो मान लिया वीक है तो हाँ उसको पढ़ते रहें, ऐसा नहीं कि, कि उसी के पीछे पड़ जाएं। मतलब ये है कि आप अपने जो अपने जो फेवर के दो सब्जेक्ट हैं, अपने फेवर के दो सब्जेक्ट यानी कि बहुत अच्छे हैं, तो उनको कंट्रोल में बना के रखिएगा ताकि वहाँ से आप पचास नंबर निकाल ले जाएं, ठीक है। पैंतालीस से पचास वहाँ पे ज़रूर आ जाएं दो से। अगर दो से पचास तक आ जाते हैं तो फिर बड़ी बात नहीं, तीन से चालीस नंबर लाना वो आसानी से निकल आते हैं, ठीक है। यही मजबूरी हुआ करती है कि टेट जिनका क्वालिफाई नहीं होता है उनके प्रॉब्लम यही होती है कि या तो कुछ भी अच्छा ना हो या फिर जो अपना अच्छा सब्जेक्ट है उसको छोड़ के दूसरे पे ज़्यादा लटके बैठे हैं। तो मेरा मानना यही होता है कि जो भाई जिसके जो ज़्यादा दो सब्जेक्ट ज़रूर अच्छे होंगे, इनमें से कोई से दो दो जो अच्छे हैं तो उनको बहुत अच्छा कर लीजिएगा। अच्छे को बहुत अच्छा यानी कि पच्चीस पच्चीस ले जाइएगा टारगेट बना के, ठीक है। अच्छे को बहुत अच्छा करने से क्या हो जाएगा, पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा बढ़ जाएंगी टेट क्वालिफाइंग की। वही जो यहाँ पे टारगेट रहेगा वही टारगेट हमारा यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी अच्छा कर ही देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर चुके थे B Ed and B T C वालों के लिए, ठीक है। <coughs> B Ed and B T C के बारे में बता चुके थे किस तरह से यहाँ पे मेरिट बनेगा, कितने नंबर पे आप सेफ रह सकते हैं। तो यहाँ भाई यहाँ पे नब्बे लाने हैं तो वहाँ पे भी मिनिमम बीटीसी वाले जिनकी मार्किंग अच्छा है, ठीक है, मार्किंग अच्छा है तो वो नब्बे पे सेफ हो जाएंगे। पर बीएड वाले जिनकी मार्किंग भी अच्छा नहीं है तो वहाँ पे 110, 115, 120 जैसा कि आपको ज़रूरत है, जैसे कि आपके इधर मार्क है उसके अकॉर्डिंग सेफ रहेंगे। अगर बीसी मार्क है तो वहाँ पे अड़तालीस तो कम से कम होनी चाहिए, ज़्यादा है तो उसे थोड़ा थोड़ा एक दो नंबर कम पे भी बात बनी तो हो सकती है, ठीक है। मतलब सेफ जो सेफ जो जोन है यहाँ पे जनरल कैटेगरी में 67 से लेकर आगे की ओर सेफ जोन माना जाता है, 67, 68 से सेफ जोन है, ठीक है। अब बात आती है कि शिक्षा मित्रों की अगर बात कर ली जाए तो भाई उनके लिए तो जो एजुकेशन क्वालिफाइंग में अगर वो मान लिया बीसी नंबर है शिक्षा मित्र, ठीक है, शिक्षा मित्रों के लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट है अगर यहाँ पे ये बीसी ही है मान लिया एजुकेशन क्वालिफाइंग में, और अगर वो टेस्ट क्वालिफाइंग मात्र हो गए हैं, क्वालिफाइंग मात्र हो गए, मान लीजिए कि चालीस परसेंट पे टेस्ट क्वालिफाइंग है तो चालीस का साठ परसेंट, ठीक है, चौबीस नंबर ये इधर पा जाएँगे और पच्चीस उनको एक्स्ट्रा मिल जाएँगे। पच्चीस यानी कि उनकी टेन साल, दस साल की सर्विस के अकॉर्डिंग उनको मिल जाएँगे। तो यहाँ पे उनके पैंतालीस हो जाएँगे, उधर पे चौबीस हो जाएँगे, पैंतालीस प्लस का चौबीस, यानी कि उनको फिर नौकरी पाने से कोई नहीं रोक सकता है अगर वो केवल टेस्ट पास कर जाते हैं तो। ठीक है, तो केवल टेस्ट पास करने वाला शिक्षा मित्र नौकरी में आसानी से आ सकता है बहुत इजीली। तो ये मिनिमम भाई बीस तो हो गई होगा पचास पचास से, अरे उससे भी गिरेगा तो अट्ठारह उन्नीस हो जाएगा, चालीस चालीस परसेंट हो, थर्ड डिवीज़न रहा होगा मान लिया, तो पच्चीस इधर जोड़ने के बाद काफ़ी काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैटर बना देगा उनके लिए। तो इस बार जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसमें तो मेरिट का कोई मतलब ही नहीं था, जो पास हो गया उसी से बात बन गया था। बट इस बार यहाँ पे मेरिट का काफ़ी अच्छा खेल होने वाला है, यानी कि ये जो पास होंगे वहाँ पे मेरिट लगेगा तो आसानी से हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सरकार का एक मत ये भी था कि बीच में न्यूज़पेपर वगैरह में आया था कि मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क ना रखे जाएं, जैसे चालीस पे तीस तैंतीस का मैटर चल रहा है और चालीस पैंतालीस वाला है, इस तरह से ना रखे जाएं। अगर इस तरह से नहीं रखेंगे तो ये लोग जो हैं पच्चीस पच्चीस जोड़ के यही मेरिट में आ जाएंगे, बाकी के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होने वाला है। तो मार्क रखना भी एक ज़रूरी पॉइंट है, यानी कि क्वालिफाइंग मार्क कितने पे क्वालिफाइंग है तो वो भी एक फिक्स पॉइंट हो जाएगा। तो उस दायरे में जो शिक्षा मित्र आ पाएंगे वही मतलब उस नौकरी के लिए अप्लाई कर पाएंगे, अदरवाइज कर नहीं पाएंगे। तो ये सरकार की नीति है, उस पर भी दिमाग लगाया जा रहा है कि क्या किया जाए, मार्क को क्वालिफाइंग मार्क रखा जाए कि ना रखा जाए। तो अभी फिर उसी के तुरंत जब बाद में दो से चार दिन बाद फिर से आया था कि इतने पे क्वालिफाइंग रखेंगे, चालीस या पैंतालीस पे क्वालिफाइंग रखेंगे। तो इस बात को सोचा गया होगा कि पहले सोचा है कि नहीं क्वालिफाइंग रखें, नहीं रखेंगे तो शिक्षा मित्रों की जो संख्या है वो काफ़ी उसमें एंट्री कर जाएगी। ठीक है, भर्ती परीक्षा में अगर वो क्वालिफाइंग मार्क के अंदर अगर नहीं भी आते हैं, जितने भी आते हैं उधर उनके कम भी होते हैं, मान लो तीस ही परसेंट होते हैं या तैंतीस ही परसेंट होते हैं, तो इधर के मार्क ऐड होकर काफ़ी अंदर आ सकते हैं मेरिट में। तो इस बात को सोचते हुए फिर से उन्होंने क्वालिफाइंग मार्क रखने का विचार किया गया है, यानी कि जो पैंतालीस परसेंट पे या इतने पे चालीस पैंतालीस चल रहा है उतने पे ही रखेंगे। तो इस, इस तरह से जो है काफ़ी मेरिट पे इफेक्ट पड़ता है। ये केवल पास कर ले जाए तो भी ये मेरिट में आ जाएंगे। ठीक है, तो ये तो बात किया था टेट, टेट को लेके अध्यापक भर्ती परीक्षा में किस तरह से हम आ सकते हैं, किस तरह से आप उसमें सेलेक्ट हो सकते हैं। तो ये दोनों मैंने एक साथ प्रोसीजर बना के बता दिया गया है। तो टेट में पास होने के लिए कम से कम दो सब्जेक्ट अच्छे करें, अच्छे रखें अपने, अच्छे होते ही हैं, दो तो ज़रूर होते हैं किसी, ठीक है। और अगर एक बंदा चौथी कंडीशन, तीन कंडीशन बनाई थी, चौथी नहीं बता रहे, मतलब बताने क्या, अगर किसी का कोई भी अच्छा नहीं है तो भैया जुट जाए, ठीक है, कोई भी अच्छा नहीं तो ऐसा तो खैर नहीं होता है। फिर भी अगर मान लिया है चौथे में तो लग जाए तैयारी में, कोई भी अच्छा नहीं तो सब अच्छा हो जाएगा, लगातार तैयारी करे तो ऐसा कुछ नहीं है कि कि पंद्रह पंद्रह का निकालेगा, पाँचों में पंद्रह पंजे पचहत्तर हो जाएगा तो बात नहीं बनेगा, पचहत्तर पे नहीं बात बनने वाला है तो उसको बीस बीस कर ले, है ना, अट्ठारह अट्ठारह कर ले तो तो लबों पे रहेगा बिल्कुल। <laughs> अट्ठारह पंजे नब्बे, है ना, तो बीस बीस मिनिमम बना के चले, मिनिमम बीस बीस तो बात बन सकती है, आसानी से हो सकता है। तो मेरा मानना है कि जो जोन है 90 है तो 90 ना मान के चलिए कि हमें 90 ही लाने हैं, तो उससे एक दो कम हो गया तो दिक्कत हो जाती है। एक नंबर कम जिसका होता है उसको बहुत प्रॉब्लम होती है, वो सोचता है अरे हम इसमें आ जाते, ये हो जाता, वो हो जाता, टीचर बन जाते। तो एक उस वाले जोन में ना रहिएगा, अपना टारगेट मिनिमम सौ यानी बीस बीस से क्वेश्चन एवरी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बना के रखिएगा। तो सौ मिनिमम सौ तो हमारे सेफ हो ही जाएँ, कम से कम सौ, ठीक है। एग्ज़ाम में बैठे तो सौ हमारे सही हो गए। उसके बाद जो पचास क्वेश्चन बचे हैं उन पे भी तो गोला बनाएँगे, उसमें से बहुत ज़्यादा किस्मत ख़राब हुई तो पाँच सही होंगे, दस भी सही हो सकते हैं, बीस भी सही हो सकते हैं। पचास में गोला बना रहे हैं तो चांसेस दस का सही होने का लगता है, ठीक है। अगर तीस से चालीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन पे हम गोला बनाते हैं या एक ही लड़ी बना देंगे, ऊपर से नीचे पकड़ के कुछ नहीं जानते हैं वही बना देंगे, यानी कि दस क्वेश्चनों में से तीन क्वेश्चन सही होने का चांसेस बना होता है, दो से तीन क्वेश्चन होगा, ठीक है। अगर आपके दस क्वेश्चन एक सीरीज़ में है, ए ही, ए ही सीरीज भर दिया या बी ही भर दिया या सी ही भर दिया तो तीन क्वेश्चन ज़रूर उसमें सही निकल जाते हैं दस में से। तो ऐसे ही अपने पचास लगाए तो बारह से तेरह क्वेश्चन या चौदह क्वेश्चन ज़रूर सही निकलेंगे, ठीक है। तो ये भी एक तुक्का है, अगर नहीं कुछ जान रहे हैं, नहीं कुछ आ रहे हैं तो ए बी सी डी जो पकड़ी हुई है सीरीज़, मान लिया उसके बारे में भी बता देते हैं आगे, फिर नई वीडियोस नहीं बनानी पड़ेगी। यानी कि आपने सौ सौ क्वेश्चन आपके अपने कर ले गए, बाकी बचे हैं एक सौ एक से आके यहाँ पे ए बी सी डी है, एक सौ एक से लेके एक सौ पचास तक, जिस पे मन कर रहा ए पे ही गोला बनाना तो ए पे ही भरते चले जाएँगे, ठीक है, ठीक है। तो मेरा मानना है, मेरा मानना है कि एवरी टेन क्वेश्चन, टेन में से ज़रूर तीन सही होते चले जाएँगे। यानी कि इन पचास क्वेश्चनों में से, पचास क्वेश्चनों में से अगर पंद्रह क्वेश्चन या, या बारह से लेके पंद्रह क्वेश्चन तक सही हो जाएँगे, काफ़ी अच्छे चांसेस रहेंगे यहाँ से, ठीक है। जो आपको नहीं आते थे, नहीं आते थे तो उनमें से आप बारह क्वेश्चन पा गए, बहुत बड़ी बात है, काफ़ी पा गए जो नहीं आते थे तो, ठीक है। एक ही लड़, एक ही, एक ही सीक्वेंस में ए भरा तो ए ही भर दे या बी ही भर दे या सी ही भर दे, तो कोई सा एक भरते चले जाएं, डायरेक्ट ही करते चले जाएं, तो उससे भी कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाएगा। ये नहीं कि छोड़ के आ गए, हम गोले ही नहीं भर पाए, सो ही भर दिए, रहने दो, उसके आगे नहीं कर पाए। तो इतना टाइम उसमें सेविंग करके रखिएगा और क्वेश्चन करते रहिएगा। क्वेश्चन करेंगे तुरंत जो सॉल्व होता जा रहा करते चल रहा है, तुरंत उसको गोला भी भरते चले जाएंगे। ये नहीं कि सॉल्व कर लिए हैं, लास्ट के पाँच मिनट बचे उसमें गोला भरेंगे, टोटल में गोले नहीं भर पाते हैं, उसके लिए उनके छूट जाते हैं। तो इस तरह की रणनीति ना अपनाइएगा। टोटल सॉल्विंग कर लीजिएगा पहले, सॉल्विंग करने के बाद मतलब सॉल्व करते हैं, दस क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन सॉल्व किया, गोला भरते रहिएगा। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा बर्डन उस पर बना के रख लिया और बाद में टीचर से टाइम मांगा जा रहा, दो मिनट और दे दो, वो फिर टाइम कोई नहीं देता है, कोई अपनी नौकरी खतरे में नहीं डालता है।